देश बदल रहा है, कैशलेस की ओर बढ़ रहा है कैशलेस की मुहिम में महिलाएं भी बढ़ चड़ कर हिस्सा ले रही है बात चाहें मौल में शॉपिंग करने की हो या फिर घर के लिए सबजीया खरीदने की, पेमेंट मोड अब डिजिटल हो रहा है ये नरेंदर कौर है, दिल्ली से सटे नुईडा में रहती है नरेंदर कौर की जिंदीगी का एहम हिस्सा बनता जा रहा है कैशलेस पेमेंट नरेंदर कौर किचिन का तकरीबन सारा सामान डिजिटल पेमेंट के जरिये ही खरीद रही है रोज मर्रा की जरूरत की चीजें जैसे सबजी, फल, डूद का पैकेट, किचिन का राशन, बच्चों का सामान, सभी चीजों का पेमेंट अब डिजिटल मोड में ग्रेंडियों ने करना शुरू कर दिया है नरेंदर कौर का कहना है कि नोट बंदी का किचिन पर पॉजिटिव एफेक्ट पड़ा है किचिन में फिजूल खर्ची पर पूरी तरह से रोक लगी है कम पैसे में घर कैसे चलाया जाए, नोट बंदी ने ये भी सिखा दिया किचिन की खर्च में 40-50 फिजदी तक की कमी आई है नोट बंदी की बज़े से सबजी और फल के दाम कम हो गए है किचिन कैशलेस दौर में पहुँच चुका है नोट बंदी के 40 दिन बाद अब हर कोई कैशलेस की बात कर रहा है सबजी वाला हो या फिर दूद वाला हर किसी की जुबान पर कैशलेस होने की बात है पवन नारा जी मीडिया नोईडा तो अब यूं लगाईए कि आठ तारीक से पहले आप कहना तो दूर सोच भी नहीं सकते थे कि क्या कैशलेस हो सकता है क्योंकि कही ना कहीं किसे ना किसे डिब्बे में कुछ ना कुछ छुपा के ग्रहनी नेक पैसे जरूर रखके होते थे कि महंगाई दर भी कम हुई है सबजियों के दाम भी घटे है आपकी जेब को फाइदा हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है आप खुद बताईएगा नोट बैन के बाद कितना बदल गए है आप किचन वही है या फिर नहीं देश भर का रियाल्टी टेस्ट सीदे किचन से माजूद होंगे विशाल हमारे साथ लखनों से साथ देंगे और माने परिवार के यहां से नित्यानंद मुंबई से निवरिती सबसे पहले नौइडा का रुख हम करना चाहेंगे कोई नहीं सोच सकता था नौइडा से तो हम खुद आते हैं और मैं कम से कम इस बात का गवा तो हो सकता हूँ कि जो रोज मर्रा की चीजे थी जो की यूज होती है रसोई में वो बगएर कैश के नहीं आती थी उसके लिए तो कैश देना ही पड़ता था अब वो कैश लैसो रहा है अब वो चीजे आ रही है ये परिवार क्या कह रहा है इनकान भाव कैसा रहा कुल बिला करके 43 दिन हो बड़ा है जो ट्रांजेक्शन पहले ये कैश में करते थे अब जो चोटे-चोटे ट्रेडर्डर से उनसे यह जाकर कैशलस ट्राजेक्शन करे हैं अभी शर्मा फैमिली से मैम आप बता रही थी कि आप जहां से सबजी पहले लेती थी वहां पहले कार्ड पेमेंट नहीं हो हो रहा है तो हमें बिल्कुल भी दिक्कत नहीं है कोई परिशानी भी नहीं है किसी तरह की परिशानी नहीं है आप बताएं मैं कि आपको लगता है कि अब कैश नहीं होने की वज़े से आपको कोई दिक्कत आ रही है किसी तरह की नहीं नहीं कोई भी दिक्कत नहीं आ रही है तो रे कर से करें थी आप आप पहले कार्ज पेमिंट करते थे कि आप सबस्तों हाये थी मllerगे आप जाधा कर ने लगे पहले कृत में पहले कर्द करते थे को जुव एज्था करने लगेolve डने काट से हं क्रेड़ कारड पेटियम के जरीए पेमेंट की जा रही है यहां पर साफ साफ बता रहे हैं कि ऐसे जो चौप की पस्थे जो ट्रेडर्स थे जो आपको पहले कैश में ही आपको चीजें दिया करते थे अब उन्होंने इंट्री यूस की है कार्ड पेमेंट्स या पेटियम से पेमेंट के जरीये वहाँ पे पेमेंट की जा सकती है और वहाँ से ये अपने रोजमरा का सामान लाने में सक्षम है इस वाक्त जी नित्या नंद मैं आपके पास आना पैसे नहीं देंगे क्या मुंबई वाले ऐसा कर रहे हैं या अब भी वो कैश दे रहे हैं किसी तरीके से कितना फर्क पड़ा है माने परिवार नित्यनंद आवाज आ रही आपको इस वाल आपके लिए था लगता अब नित्यनंद तक आवाज ने नहीं पहुंची है पटना आपको लिए चलते हैं बरिजम यही सवाल अगर हम पटना के इस परिवार से पूछा जाए कि प्याज अद्रक और टमाटर ये सब बिना कैश के क्या रसोई चल पा रही है कैसे चली है लगता आवाज एक बार फिर नहीं पहुंची है एक बर हम जाने की कोशिश करेंगे दोबारा से और इन परिवारों से बात करेंगे हम आपको बताएं आप भी चुड़ना चाहते हैं आप भी चुड़ सकते हैं लागता टीवी के मादियम से भी अपने संदेश बेज़ सकत और कुल मिला करके कैसी रही है अब तक की जिन्दगी खास दोर्जा हमारा फोकस है ग्रैनी के ओपर ग्रैनी की भी रसोई के ओपर